यह वीडियो सिरीज उनके लिए है जो कंप्लेट को जावा सीखना चाहते हैं यह इस वीडियो सिरीज का वीडियो नंबर 74 है इस वीडियो में हम त्रेड सिंक्रोनाइजेशन के बारे में इसक्रेंगी तो लेट चेट साथ 2 वैरीफ विल इसक्रोन बिहिवेवेर अफ जो बाइट जावा जावा त्रेट का जो बिहिवेर होता है वह और सिंक्रोनस भीवेवर होता है अब यह asynchronous behavior क्या होता है so multiple threads can execute at a time Java में यदि हम multiple threads बना रहे हैं so जो multiple threads है वो एक साथ execute हो सकते हैं और जब वो किसी shared resource को use करते हैं तो वो shared resource को एक ही समय पे multiple threads use कर सकते हैं and this is the behavior that is known as an asynchronous behavior of a thread अब इसी asynchronous behavior को हम programmatically समझे fine so यहां पे हमने एक Java फाइल create की हुई है और इस Java फाइल में हमने thread के asynchronous behavior को discuss करने के लिए code लिखा हुआ है और इसी code को भी हम synchronize करके भी देखेंगे तो पहले तो इस code को हम समझें तो इस code में किया क्या है थोड़ा समझने की कोशिस करें very first we created a class named print number print number नाम से हमने class create किया और इस class के अंदर हमने do it नाम से एक method बनाया है और यह जो do it method है उसके अंदर code क्या लिखा हुआ है तो यह जो do it method है यह for loop को use करके 0 से लेके 9 तक के number generate करेगा और यह जो 0 से लेके 9 तक के number है उनको यहां पे हमने print करवाने के लिए code लिखा हुआ है लेकिन हर एक number को print करवाने के पहले हमने यहां पे thread को 500 millisecond यानि आदे second के लिए block भी किया हुआ है यानि जो thread do it method को call करेगा इस do it method को तो जो number print होंगे 0 से लेके 9 तक हर एक number को print करने के पहले जो thread है वो 500 millisecond के लिए block हो जाए करेगा fine यह हमने thread को क्या काम देना है क्या task देना है वो code लिखा कहां लिखा print number class की do it method के अंदर fine अब हमें इस do it method को call करने के लिए क्योंकि task जो है code जो है जिसको हमें इस separate thread execute करवाना वो do it में लिखा हुआ है तो इसको call करने के लिए हमें पहले एक thread बनाना पड़ेगा उसके लिए इसी file के अंदर हमने class create किया my runable जो implement कर रहा है runable को और जैसा कि हम जानते हैं कि जो code को हमें इसे separate thread execute करना है वह run method के अंदर लिखा जाता है तो run method के अंदर हमने do it method का call किया हुआ है okay do it method क्योंकि do it का code हमें इसे separate thread execute करवाना है अब चूंकि हमें do it method को call करना है तो उसके लिए print number का object ही होगा तो जो object ने run method के अंदर नहीं बनाया बलकि क्या किया हुआ है my runable class के अंदर एक instance variable बनाया print number नाम से जो की पी है यहां पे print number पी and then my runable का constructor create किया जिसको print number का object पास किया जाएगा जिसको यह पी variable में receive करेगा और जो पी variable में यहां पे object receive होगा उसको हमने instance variable पी में store कर दिया है और इस पी में जो object store हुआ एक तरीक इस object refer हो रहा है उसी को use करके हम do it method को call करें a little bit tricky code is written यह हमने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मैं यहां पे जब हम इस my runable के multiple object बनाएंगे मतलब multiple thread से इसको execute करवाएंगे तो उन multiple thread को same object हमें देना था shareable resource इसको कहेंगे इसलिए हमने ऐसा किया हुआ यहां पर है तो run method में हमने print number का object बना के print number का object यहां पर receive किया है तक कि एक ही object हम multiple thread को provide कर सकें fine so this is what about the threading code अब इसको demonstrate करने के लिए हमने इसी फाइल के अंदर synchronization demo नाम से main class बनाया नाम हमने synchronization demo ही रख दिया क्योंकि बाद में हम इसकी को synchronization के लिए use करेंगे and then इसके अंदर main method create किया main method में सबसे पहले हमने print number का object बनाने के लिए code लिखा हुआ है print number pn equal new print number then my runable का object बनाने के लिए code लिखा हुआ है my runable m equal new my runable और उसको हमने यह print number का जो object बनाया है उसके आर्गुमेंट पास कर दिया just look here my runable के constructor को हम pn से जो object रेफरोर है वो पास कर रहे है तो यहां पे my runable के इस constructor में print number p में जो है वह print number object पास हो जाएगा जिसको हमने इस p instance variable में store करवा दिया है okay then next what we did we created one thread object that is being referred by th1 so th1 thread हमने create किया और उसको my runable का object दे दिया then th2 thread भी हमने create किया और उसको भी my runable का object दे दिया तो यहां पे ध्यान देने वाली बात है कि दोनो th1 और th2 को हमने same my runable object पास किया हुए and the next step what we did th1 पे हमने start method call किया और फिर th2 को use करके हमने start method को call किया हुए पहले थोड़ा सा main method के अंदर हमने जो object create किये है उनको थोड़ा discuss कर ले so that we can understand exactly what is shareable resource so just look here यहां एक डाइग्राम हमने create किया हो इस डाइग्राम के थूँ यह object graph जो है हमें easily समझ में आ जाएंगे so main method के अंदर सबसे पहले हमने print number का object बनाया print number जो की PN से refer हो रहा है तो just look here print number PN जो इस print number के object को refer कर रहा है next step मेंने my runable object बनाया M equal new my runable और उसको PN ऐसे argument पास किया है हम जानते हैं कि PN जो है फिर यहां P में receive कि हमने और P को फिर हमने instance variable my runable का instance variable पी उसमें store हो जाएगा मतलब P my runable के अंदर है जो की print number को refer करेगा तो यह देखो my runable जो की M है एक तरीके से जो my runable की object को refer कर रहा है और इसके अंदर जो P है यह जो है just look here यह print number टाइप का है तो इसमें हमने यही print number का object पास किया तो PB जो है यह जो print number का object उसको refer करने लगा है okay this is the situation उसके बाद में हमने thread का object बनाया जो कि TH1 है तो TH1 thread का object बना अब TH1 thread के runable में हमने क्या पास किया हुआ है M मतलब M से जो object refer हो रहा है my runable का वो तो यह कह सकते हैं कि TH1 का my runable जो है वो यही वाला है and then TH2 thread create किया तो TH2 thread यहां पे create हुआ उसका भी runable है M ही उसको pass किया हमने तो उसका runable है वह भी किसको refer कर रहा है M से जो object refer हो रहा है उसी को तो यहां पे हम कह सकते हैं कि TH1 और TH2 दोनों एक ही my runable object को use कर रहे हैं और उसके बाद में जो my runable है वह भी एक ही print number को use कर रहा है तो यहां पे मैं समझाना यह चाहा रहा हूं कि दो thread है TH1 और TH2 यह दोनो TH1 और TH2 एक ही my runable को refer कर रहे हैं और my runable एक ही print number को refer कर रहा है तो यह कह सकते हैं कि TH1 और TH2 दोनों जो है वह print number का object है जो कि एक ही object है दो नहीं अलग-अलग मतलब TH1 के लिए print number का object अलग और TH2 के लिए print number का object अलग नहीं है एक ही है ओके तो यह तो यह दोनों TH1 और TH2 दोनों प्रेट के लिए के लिए ओके तो यह कैने मुल्टीपल थेट्स यह नवर एक्जामपल टू थेट्स अर यूज़एं शिंगल ऑबजेक्ट आद इस एक शेरेबल रिसोर्स तो यहां पर सेरेबल रिसोर्स क्या होता यह हमने डिसकेस किया अब हम इस प्रोग्राम का एक्जिक्विशन डिसकेस करेंगे सो दैट दोनों थ्रेट सेरेबल रिसोर्स का कैसे यूज़ करेंगे और दोनों का एक्जिक्विशन कैसे क्या होगा का वो समझ सके हैं, so let us run the program so that we can first see the output generated by this program और उसके बाद में उसका behavior हम समझेंगे कैसे क्या हो रहा है, so right click and run file and look here how the output is being generated 0011223344 इस तरीकिसा output generated हो है, fine, सब यहां पर यह देखो 0000 पहले आया फिर 112223344 तो यह output कैसे generate हो हम समझेंगे हाला कि इतना तो हमेरे समझ में आगए कि यहां पर यह जीरो प्रिंट नंबर आपजेट को यूज कर रहे हैं, that is being referred by P in my variable resource, okay, now the thing is what, what is going on, यहां पर देखें, thread का execution कैसे क्या है, तो हमें मालूम है कि पहले हम thread को start method call करके runable state में, मतलब ready to run में भीजवाते हैं, तो यहां पर मैने t h1 पे start method call किया मतलब पहला threat oma तब पहला thread जो है वह रेनेबल state में गया ready to run queue में गया, फिर TH2.start method call किया जो दूसरा thread है, वह हभी ready to run queue में, यानि renewable state में गया, हालाकि यहां पर th1 thread पहले renewable state में जा रहा हैं, और त्य हुआ जो है वो बाद में ये यायही टेट में जा रहा है एहां डिपेंड करता है CPU के उपर मतलब यदि TH2 को कभी पहले CPU मिल गया तो TH2 का execution पहले start हो जाएगा and then TH1 का खेर उससे हमें कोई मतलब भी नहीं कि कौन सा thread TH1 या TH2 पहले start होगा वो हमारा concern है भी नहीं दोनों का execution कैसे क्या manage होगा वो हमारा यहां पर concern है so हम मान के चलते हैं कि पहले जो है चुंकि TH1 runable में गया तो let us suppose हला कि possibility भी है कि TH1 thread को पहले CPU allocate होगा और पहले वो अपना execution start करेगा okay so हम मान के चलना है कि TH1 अपना execution पहले start करेगा और TH1 यादि execution पहले start करेगा तो execution start होना मतलब run method का call होना तो TH1 की वज़ए से run method method काल होगी अब जब TH1 की वज़ए से run method काल होगी तो यह पी object को use करके यह जो पी object है उसको यूज करके जो टी एच वन thread है वहाँ do it method को call करेगा तो अब जो पहला त्रेड है टी एच वन वह उसको use करके डूइट method को call किया और आई की वेली होगी जीरो पहले thread के लिए बट वह 500 millisecond के लिए ब्लॉक हो गया तब क्या होगा कि टी एच टू थ्रेट भी तो रनेबल स्टेट में है तो चुंकि टी एच वन ब्लॉक हो चुका है तो टी एच टू को वह अपना execution is start करेगा यानी टी Ñच wirent method को execute करेगा तो उसने भी method को call करना है और टी एच टू को भी does को call Democrat को use ॥inka करके जो भी आपजेट यूजुस कर रहा है पहला object MPR on इस ने नहीं किया तो अभी इस dής भी लूट कर ने लग जाएगा यह शेयरेबल रिसोर्स है यहां पे तो टी एच टू ने इसी अब्जेट को यूज करके डूइट मेथट को कॉल कर लिया और उसकी उसके लिए भी जीरो हो गई टी एच टू थ्रेट के लिए और फिर टी एच टू थ्रेट जो है वह आधे सेकंड के लिए ब्लॉक हो गया जब यहां ब्लॉक हुआ तो पहले थ्रेट का ब्लॉकिंग प्रेट कंप्लीट हुआ तो उसने जीरो प्रेंट कर दिया यह फॉर्लुक की वज़े से जीरो प्रेंट किया देन टी एच वन फिर से लूप जब चलाएगा यहां पर मतलब आएकर नेक्स्ट व फिर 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 से 《ईहैंग फिर से धीज़िस करके झोन करेगा तो इस तरीके से यहां पिर फिर हो का एक साथ यूज़ कर रहे है उन्हों ने is उन्होंने ज़े asynchronous behavior इसी behavior को हम thread का asynchronous behavior कहते हैं क्यों asynchronous है क्योंकि यहां पर एक thread th1 जो है वह एक resource यानि p object एक resource को use कर रहा है उसी समय यदि वह block हो गया तो th2 उसी thread को use करके अपना काम करने लग गया मतलब multiple thread एक ही resource को एक साथ use करने है ऐसा नहीं कि एक ने करना काम कर लिया वह resource को use करके मतलब उस रिसोर्स का use complete हो गया तो फिर वह resource को कोई दूसरा यूज़ कर रहा है no दोनों thread या multiple threads एक ही single resource को एक साथ use कर रहे हैं and this is the asynchronous behavior of the thread यह यह asynchronous behavior वहा इससे आपको advantage भी मिल्दा है बिल्कुल क्या use करता तो कोई दूसरा थेड नहीं करता तो उस case में यहां पर जो execution का time है वह बढ़ जाता ओकी बढ़ यहां पर हो रहा है कि भाई जब TH1 block हो गया वह resource का उसके पास use नहीं है तो उस resource को को दूसरा use कर ले जब TH2 block हो गया तो उसको TH1 use कर ले कहने का मतलब है कि जब कोई thread block है या कहीं और बीजी है तो एक particular resource को कोई दूसरा use कर ले तो यहां पर resource का utilization भी बढ़ रहा है और CPU cycle भी कम लग रहे है so that multiple threads multiple processes एक साथ execute हो से कि इससे जो अपना application है जो प्रोग्राम ने बना उसकी speed बढ़ेगी बट सम्टाइम्स वी रिक्वायर की जो behavior होना चाहिए वो और सिंक्रोनास बीवर नहों के synchronous behavior होना चाहिए यानि यदि कोई a thread किसी resource को use कर रहा है तो उसी resource को को दूसरा thread use ना करे ओके so in that case we should synchronize the thread उस case में में synchronization करना पड़ेगा so now we will discuss synchronization process so what is synchronization in thread thread synchronization is a process in which one thread can execute at a time thread synchronization एक ऐसी process है जिसमें एक समय पे एक ही thread execute हो सकता है नाओ एक समय पे एक ही thread execute हो सकता है कहने का मतलब यह है कि यदि resource shareable है उस समय यदि एक thread किसी particular resource को use कर रहा है तो दूसरा thread है उस resource को use नहीं कर पाएगा shareable resource can be used by one thread at a time समझने की कोशिस करना यहां पर यह नहीं नहीं यहां पर कहने का मतलब है कि यदि एक thread एक particular resource को use कर रहा है तो उसी resource को कोई दूसरा thread यूज नहीं कर सकता उसको उस resource को जब पहला thread छोड़ेगा तभी use करने का मौका मिलेगा ऐसा कुछ ओके नाओ यदि आपको synchronization achieve करना जावा में so there are two ways to synchronize a thread in Java दो तरीके हैं thread synchronize करने के जावा में first is using synchronized keyword आप synchronized keyword को use कर सकते हो method के साथ में या फिर using synchronized block या फिर आप synchronized block का use कर सकते हो so now let us discuss the synchronization using first synchronized keyword okay so वही प्रोग्राम जिसमें हमने थ्रेट का और synchronous behavior discuss किया था उसी में हम synchronization discuss करेंगे so हमने क्या देखा था कि यहां पे जो पी object को use करके दो थ्रेट अपने यह जो दो थ्रेट है टी एच वन और टी एच टू do it method को call कर रहे हैं और जब यह do it method को call कर रहे हैं तो जो दोनों थ्रेट का execution है do it method का execution वह एक साथ चल रहा है तो आपको कुछ नहीं करना यदि इस do it method का execution आपको synchronize करना है तो इस do it method के declaration में आपको synchronized keyword लगा देना है that's it okay so मैंने यहां पर देखें यह जो do it method है जिसको दोनों थ्रेट यूज कर रहे हैं उसके declaration में उस method के signature में synchronize keyword लिग दिया अब इस program को मैं execute कर रहा हूं पहले इसका execution हम देखेंगे कैसे क्या होगा and then उस flow come discuss करेंगे कि यहां पर exactly हो क्या रहा है है so let us run the program now and look how the output is being generated पहले 0 से लेके 9 तक print हुआ and then 0 से लेके 9 तक print हुआ so what is going on अब यहां पर एक साथ नहीं हो रहा है 0011 जैसे पहले output आ रहा तब कैसा रहा है पहले पहले थ्रेड ने या फिर दूसरे थ्रेड ने 0 से लेके 9 तक print किया and then remaining थ्रेड ने 0 से लेके 9 तक print किया मतलब do it method का जो execution है वह थ्रेड ने one at a time किया एक थ्रेड ने पहले do it method का execution complete किया फिर दूसरे थ्रेड ने do it method का execution किया okay this is synchronization अब यहां पर हो कैसे क्या रहा execution वह हम discuss करें तो let us discuss this execution now हो क्या रहा है यहां पर जैसे मान के चलते हैं जैसा कि इस program को हाला कि हम discuss करी चुके हैं कि टी एच बन पर start method कॉल किया यह थ्रेड जो है वो locate किया यानि ती एच one को execution के लिए पहले मौका मिला okay तो जैसी टी एच वन को execution के लिए मौका मिलेगा वह क्या करेगा अपनी run method का execution start करेगा find तो उसने run method का execution start किया और जब Ó run method का execution start करेगा तो उससे क्या करना है dueit method को call कर करेगा using the object P जो object P से refer हो रहा है उसको यूज करके और नाव वो कौनसी method को call कर रहा है do it method में देखें यहां पर synchronized keyword लिखा हुआ है this is the important part student now try to understand so यहां पर do it method पर synchronized keyword लिखा हुआ है so what would happen here यहां पर होगा क्या कि सबसे पहले यह जो टी एच वन थ्रेड है उसको क्या करना पड़ेगा यह जो print number object P इसके साथ में Java एक और object करता है जिसको हम बोलते हैं लॉक या monitor फिर से statement को मैं repeat कर लो जावा जब भी कोई object करता है तो उस object के साथ में एक object और बनाता है हमने object बनाया उसके साथ जावा ने एक object और create किया वह जो एक object create करता है जावा उसी object को हम बोलते हैं lock या फिर monitor ओकी तो P के साथ में एक और object बना वह होता है lock या monitor आपको कह सकते हो और जब भी किसी thread को उस object को use करके किसी synchronized method को call करना होता है जैसे यहाँ पे P object को use करके TH1 को do it method को call करना है और यह do it method जो है वह synchronized है तो सबसे पहले TH1 को क्या करना पड़ेगा यह P के साथ जो lock है उसको acquire करना पड़ेगा उसको get करना पड़ेगा तो यहाँ पे TH1 थ्रेड ने कह किया यह इस lock को acquire कर लिया इस lock को gate कर लिया अब जब इस lock को इसने gate कर लिया तो यह synchronized method को execute कर सकता है तो सिंस TH1 के पास में lock आ गया वो do it method का execution start करेगा यह यह आई की value जो है वो 0 हो जाएगी TH1 के लिए फिर वो block हो जाएगा ब्लॉक होने के बाद में चुंकि TH2 thread है वह भी runable में आ चुका है TH1 अब block हो चुका है तो TH2 का execution start होगा TH2 run method को call कर लेगा no problem और run method को call करने के बाद में TH2 thread को भी do it method को call करना है using object p है ना p object को use करके अब जब TH2 को p object को use करके do it method को call करना है do it method है synchronized तो do it method चुंकि synchronized है तो इसको फिर क्या करना पड़ेगा यह p के साथ जो lock available है वो acquire करना पड़ेगा वो gate करना पड़ेगा और यह object जो है यह lock जो already किसने hold किया हुआ TH1 ने TH1 ब्लॉक जरूर हो चुका है sleep method की वजह से ब्लॉक हो है बट इसने lock नहीं छोड़ा sleep method जब call होती है तो कोई भी thread जो है वो lock नहीं छोड़ता है तो lock अभी TH1 के पास में है तो जो TH2 है अब उसको lock को के लिए wait करना पड़ेगा यह जब तक TH1 lock नहीं छोड़ेगा तब तक TH2 को lock नहीं मिलेगा और तब तक वो अपना do it method को call नहीं कर सकता using p object दूसरा object होता तो call कर लेता बट वो एक अलग point है तो फिर TH1 का जो block time है वो complete हुआ तो उसने one print किया फिर two three four ऐसे do it method का execution जो है पहले अपना TH1 thread complete कर लेगा मैं do it method का execution complete कर लिया ऐसा बोला हूं यानि जो पी resource की requirement है वो requirement जब तक है तब तक उसने अपना काम कर लिया उसके बाद में वो TH1 complete हुआ या नहीं उससे हमें कोई लेना नहीं उसके बाद में जैसी do it method का execution TH1 thread complete कर लेगा तो वो lock को छोड़ देगा हला कि इसके बाद में हमने कोई code नहीं लिखा है तो TH1 भी कुछ execute नही लेगा तो thing is what now TH1 ने जो है lock को release कर दिया क्योंकि उसको do it का execution हो गया था तो TH2 ने उस lock को require किया और since अब TH2 के पास में lock आ चुका है तो उस P object को use करके वो do it method को call करेगा और 01234 ये print करेगा तो इस तरीके से P object को use करते समयच TH1 और TH2 thread एक साथ उसको use नहीं कर रहे हैं अल नहीं कर पा रहा है and this is the behavior which is known as a synchronization so यहाँ पर हमने synchronize keyword को use करके synchronization कैसे क्या करते हैं वहाँ पर हमने discuss किया fine so जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि synchronize keyword को use करके आप synchronization कर सकते हो यदि आपको synchronize keyword use नहीं करना है तो जैसे मैंने हटा दिया तो आप इसका behavior फिर से asynchronous हो जाएगा चाहूँ तो हम run करके देख लें just look here अब जो thread कभी है और asynchronous हो गया देखें यह 0011 इस तरीके से print होके आने लग गया मतलब दोनों thread उस object को use करके do it method को call कर रहे हैं execute कर रहे हैं तो दूसरा तरीका synchronization का वह है synchronized block तो synchronized block को use करके यदि आपको करना है तो वह करेंगे जैसा कि हम जानते हैं कि synchronized keyword जिस method को synchronize करना है उसके declaration में लिखा जाता है बट जो synchronized block है जहां उस method को call करते हैं देखो यहां पर हम do it method को call कर रहे हैं तो यहां पर आप इस object पी को synchronize करोगे तो यह मैंने synchronized block use किया अब synchronized block में यहां पर हमें पी को synchronize करना है और जो calling statement है वो synchronized block के अंदर आ जाएगा तो लुक यह वाट वे डिड़ रन method में हमें do it method को call करना था using P तो do it method का जो call है using P उसको मैंने synchronized block में लिखा देखो synchronized block में P लिख दिया और यह जो block के अंदर do it method को call कर दिया ओके आप इस तरीके से भी synchronization achieve कर सकते हो इसको भी run करके check कर लेते हैं so let us run it and look here मान के चली के पहला thread जो है वो भी do it method को execute कर रहा है तो दूसरा बेट कर रहा है आप दूसरे ने do it method को call करके अपना execution किया इस तरीके से one thread data time execution हो रहा है okay so this is what synchronization in your threading thanks for watching this video